Ishavasya upanishad का आज सातवां मंत्र लेंगे। यस्मिन् सर्वाणि भूतान्यात्मैवाभूद्विजानतः तत्र को मोहः कः शोक एकत्वमनुपश्यतः। जिस व्यक्ति के अंदर, मतलब यस्मिन जिसमें सारे प्राणी, जितने भी क्रिएचर्स हैं, सब अपने जैसे बन गए, अर्थात सब प्राणियों को अपने जैसे देखने लगा, विजानतः, ऐसा जो विद्वान ज्ञानी व्यक्ति जो अपने में सबको रियलाइज करने लग गया और सब में अपने आप को रियलाइज करने लग गया, फिर ऐसा एकत्व को देखने वाला, वो जो सिंगलनेस को सब जगह देखने वाला व्यक्ति के अंदर फिर कहाँ मोह रहेगा, मोह मतलब डिल्यूजन या इन्फैचुएशन कहाँ रहेगा। और अगर इन्फैचुएशन होगा ही नहीं तो फिर शोक या ग्रीफ या दुख भी कहाँ से रहेगा। इसमें तीन चीजें हम समझने की कोशिश करेंगे। एक तो जो विद्वान, विजानतः, ऐसे व्यक्ति को विद्वान कहा जो खुद को सब में और सबको खुद में रियलाइज कर लेता है। विजानत का अर्थ होता है जानने वाला, नोअर। और जिस अर्थ में हम नोअर या स्कॉलर या एक्सपर्ट्स को समझते हैं, ज्ञानी विद्वान जिसको कहते हैं, उपनिषदों में या हमारे वैदिक शास्त्रों में विद्वान की डेफिनेशन अलग टाइप की होती है। बेसिकली हम नॉलेज और इंफॉर्मेशन को दोनों को एक समझ बैठते हैं। इंफॉर्मेशन जो हमें सेकेंड हैंड मिला, कहीं कुछ इंसिडेंट हुआ, हमें मीडिया में देखा, न्यूज में देखा, वो हमारे इंफॉर्मेशन है। हम खुद पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं है, पर पॉलिटिक्स के बारे में जो कुछ हमें मीडिया के द्वारा, न्यूज के द्वारा, सोशल न्यूज के द्वारा या हमें पता चला, वो हमारे लिए इंफॉर्मेशन है। ज्ञान क्या है? जो खुद हमने रियलाइज किया, यथार्थानुभव ज्ञानम, ये ज्ञान की डेफिनेशन है अपने वैदिक शास्त्र परंपरा में। जो जैसा है उसको एज it is realise करना, सेल्फ एक्सपीरियंस करना, वो ज्ञान है। अगर कोई पॉलिटिकल साइंटिस्ट है तो हम मानते हैं कि ये पॉलिटिकल साइंस का विद्वान है। उपनिषद कहता है वो विद्वान नहीं, वो इंफॉर्मेशन को काफी सारा इकट्ठा किया हुआ व्यक्ति है। जो पॉलिटिक्स करता है और माहिर पॉलिटिशियन है, वो पॉलिटिक्स का विद्वान है।
और जो पॉलिटिकल साइंस का प्रोफेसर है वो सिर्फ उसके पास काफी सारे इंफॉर्मेशन इकट्ठा है और कुछ नहीं। तो इंफॉर्मेशन और नॉलेज इन दोनों को अलग करके जानिए। एक व्यक्ति गणित को जानता है, मैथमेटिक्स जानता है, एक साइंस को जानता है, इसी तरह कोई धर्म को जानता है, कोई आत्मा को जानता है, कोई वेद को जानता है। जानने का मतलब है यहां हम उन चीजों के we know about a certain thing, about. और जब अबाउट लगाते हैं वो जनरली हमें सेकेंड हैंड इंफॉर्मेशन होता है। मैं उस व्यक्ति के बारे में जानता हूं या उस व्यक्ति को जानता हूं, वो व्यक्ति जो मेरे से क्लोज है, रोज बैठते उठते खाते पीते करते हैं, तो वो उस व्यक्ति को मैं जानता हूं। पर उस व्यक्ति के बारे में जानता हूं, अखबार पढ़ के भी जान सकता हूं, टीवी से भी जान सकता हूं, दोस्तों से भी जानता हूं, पार्टी गॉसिप से भी जान सकता हूं। तो there are always two types of knowledges होते हैं। उपनिषद जिसको ज्ञानी कहता है, वाइज मैन, जो खुद रियलाइज करता है, न कि इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करके जानता है। जैसे एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल देखिएगा, एक प्रोफेसर साहब जो कि स्विमिंग के बड़े प्रोफेसर हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं स्विमिंग, तैरने का। तैरने कितने तरह के होते हैं, इनकी हिस्ट्री क्या है, कहाँ कैसे तैरना शुरू हुआ, कैसे आगे बढ़ा, उस पर काफी उन्होंने बुक्स भी लिखा है, पढ़ाते भी, रिसर्च भी करते हैं, सेमिनार्स में जाते हैं, स्विमिंग के ऊपर एक्सपर्टीज भी करते हैं। तो प्रोफेसर साहब एक बार समुंदर में गए घूमने के लिए और वो लहरों में वो बह गए, तो चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ बचाओ। तो एक वहां एक अनपढ़ आदमी जो भी मछुआरा है, लड़का है, वो कूद पड़ा, प्रोफेसर साहब को उठाकर लाया, पूछा कि आप कौन है? जी मैं स्विमिंग का प्रोफेसर हूं। प्रोफेसर साहब ने पूछा तू कौन है? जी मैं मछुआरा हूं। अगर उपनिषद को दिया जाए, डिफाइन करो इन दोनों को, कहेगा मछुआरे का बेटा तैराकी का विद्वान है, और ये जो तैराकी का विद्वान जो है वो सिर्फ इंफॉर्मर है, वह उसके पास काफी सारा इंफॉर्मेशन इकट्ठा हुआ है। That's the difference. इसी तरह कभी-कभी हमें लगता है हमने वेद पढ़ लिया, उपनिषद पढ़ा, ये पढ़ा, सब पढ़ा है, तो मैं, हम ऐसे व्यक्ति को वैसे भी मिसअंडरस्टैंड करते हैं कि ये बड़ा धार्मिक है। धार्मिक होना और धर्म को जानना टू डिफरेंट थिंग्स।
मतलब आपको पता है सारे यूनिवर्सिटीज में, मोस्ट ऑफ बड़े-बड़े यूनिवर्सिटीज में, इवन हम अगर हिंदू धर्म की बात करें तो पढ़ाया जाता है। भारत में भी मोस्ट ऑफ यूनिवर्सिटी में संस्कृत डिपार्टमेंट होता है और भारत के बाहर भी मोस्ट ऑफ बड़े यूनिवर्सिटीज में इंडोलॉजी डिपार्टमेंट है जहां हिंदू धर्म को ही पढ़ाया जाता है। और उसको पढ़ा, खास करके इंडिया से बाहर जितने भी देशों में, इंक्लूडिंग अमेरिका, अमेरिका में भी कम से कम 30-40 यूनिवर्सिटीज में हिंदू धर्म के बारे में पढ़ाया जाता है। पर पता नहीं आप में से कितनों को पता है, 99% जो हिंदू धर्म के प्रोफेसर हैं यहाँ, वो सबके सब एंटी हिंदू और एंटी इंडियन है। अब ये जस्ट आपके लिए एक इंफॉर्मेशन है। और वो सारे मोस्टली गोरे ही हैं। और जो इंडियन कुछ वहां प्रोफेसर हैं वो भी सब एंटी इंडियन और एंटी हिंदू है। They are professors, सैकड़ों बुक्स लिखते हैं हिंदू धर्म पर, पढ़ाते हैं, एक्सपर्ट्स हैं, उनको बुलाया जाता है, मोटे मोटे पैसा मिलता है उसके लिए। अरे एक नॉर्मल आदमी घर में जिसको कोई नहीं जानता, वो उस धर्म को जीता है, प्रैक्टिस में लाता है। वो जो नॉर्मल आदमी घर में धर्म को प्रैक्टिस करता है वो धार्मिक है, और जो यूनिवर्सिटी में उसके बारे में काफी सारे किताबें पढ़ रखा है, जान रखा है, वो उस धर्म का, धर्म के बारे में जानने वाला। सो ये दोनों डिफरेंशिएशन को हमें जब तक नहीं करेंगे तो फिर हम समझ नहीं पाएंगे ज्ञानी और जिसको आजकल हम ज्ञानी कहते हैं। ऐसा नहीं है कि जो बुक पढ़ने से जो ज्ञान होता है या दुनियादारी के जो ज्ञान होते हैं वो कोई बेकार चीज है, उनके अपनी यूज है, उनके अपनी यूज है। एक बार एक बहेलिया जो बर्ड्स को पकड़ते हैं, चिड़िया पकड़ते हैं, एक बहेलिया है, तो वो रोज पक्षी पकड़ने जाता था जंगल में और पक्षियों को ला करके बाजार में बेचता था, तोतों को लाकर बेचता था, तोता या पैरट्स को लाकर। तो एक बड़ा भला आदमी आपकी तरह होगा, तो उसको देखा कि ये बाजार में रोज तोते को ले आता है, पिंजरे में बांध ला करता है और लोगों को बेच देता है, और लोग इसको पिंजरे में जिंदगी भर रखते हैं। उसको लगा ये गलत बात है, पक्षियों को ये खुशी से आकाश में खुल के उड़ना चाहिए, उनको बांध के नहीं रखना चाहिए। तो उसने बहेलिए को समझाया जो बर्ड कैचर है, पर वो माना नहीं, उसकी रोजगार है। तो भले आदमी को लगा कि अच्छा ठीक है, तो उन्होंने सारे तोते खुद खरीद लिए। खरीद करके अपने घर में सोचा कि मैं ये तोतों को सब ट्रेंड करूंगा, क्योंकि आपको पता है तोतों को अगर आप ट्रेंड करें वो बोल जाते हैं, थोड़ी थोड़ी एक एक लाइन बोल जाते हैं, तो इनको मैं ट्रेंड करूंगा।
तो उस भले आदमी ने तोतों को ट्रेंड किया कि शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा, दाना डालेगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। तो रोज सिखाते सिखाते छह महीने एक साल के अंदर अब वो सारे तोते बोलने लग गए, शिकारी आएगा, दाना बिछाएगा, जाल दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। भले आदमी बड़े खुश हैं कि मेरे तोते अब एजुकेटेड हो गए हैं, एजुकेटेड, अब वो फंसेंगे नहीं। तो उन्होंने तोतों को लिया बाहर जंगल में लेकर के पिंजरे से खोल दिया, उड़ने दिया। तोते मजे से पिंजरे से उड़ के बाहर उड़ने लगे और उड़ते हुए ये गाना गा रहे थे, शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। थोड़ी दूर जाने के बाद देखा कि एक शिकारी ने दाना डाल रखा था, जाल बिछा रखा था। तोतों ने देखा दाना डले हुए हैं, तोते नीचे उतरे गाना गाते हुए, शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। इसी गाने को गाते हुए वो दाना चुभने लगे और जाल में फंस भी गए, तो भी तोते अभी भी वही गाना गा रहे हैं, शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। बहलिया आया उस दिन, देखा कि जाल में दूर से देखा कि आवाज आ रही है, सुना ये तोते तो बड़े एजुकेटेड हो गए, अब तो हमारी दुकानदारी बंद हो जाएगी, अब तो फंसेंगे नहीं। जब पास जाकर देखा सबके सब जाल में फंसे हुए हैं। तो उन्होंने बहलिया को बड़ी खुशी हुई, जिसने भी इनको सिखाया है मेरे रोजगार बढ़ा दिया है। तो उसने तोतों को लिया। अब बाजार में उसके पास दो तरह के तोते हैं, एजुकेटेड, अनएजुकेटेड। ये तोता कितने का, जो बोलता नहीं है जी, ये पचास डॉलर का, और ये जी दो सौ डॉलर का। क्या फर्क है? ये एजुकेटेड है। दिखाओ भाई, सुनाओ, तो तोता सुनाता है, शिकारी आएगा, दाना डालेगा, जाल बिछाएगा, फंसना नहीं, फंसना नहीं। ये ये कुछ बोलता नहीं है। तो डिफरेंस क्या हुआ दोनों तोतों में? फर्क हुआ। एजुकेशन का अपना फायदा हुआ, वही फायदा जो हम लोग उठाते हैं, वो क्या, हमारी कीमत बढ़ जाती है।
हमारी कीमत बढ़ जाती है। आप पढ़े लिखे नहीं है, आपका रोजगार कम है। आप पढ़े लिखे हैं, आपका रोजगार ज्यादा है। इसके अलावा और क्या चेंज आया लाइफ में? दोनों ही झूठ बोलते हैं, दोनों ही फरेब करते हैं, दोनों ही सुपरस्टिशन को मानते हैं, दोनों ही जो भी जलेसी, ईर्ष्या, द्वेष, गुस्सा, जो कुछ भी है, सब हम दोनों मिलके करते हैं। इलिटरेट है, अनएजुकेटेड है, पढ़े लिखे लोगों को लगता है गंवार है, क्योंकि उसकी स्टाइल गंवार टाइप का, पढ़े लिखे आदमी का सोफिस्टिकेटेड स्टाइल है। वो भी अपनी पत्नी को गालियां देता है, बहुत गंदी गंदी आपको लगता है, क्योंकि हम पढ़े लिखे हैं, हम भी देते हैं। मतलब हमारे में से जो लोग पत्नियों को गाली देते हैं, थोड़ा अंग्रेजी में देते हैं, and that's very sophisticated, that the difference, है ना। पढ़े लिखे सोफिस्टिकेटेड भाषा में देता है, मतलब अंग्रेजी में देता है, अनपढ़ गंवार भाषा में देता है, मीनिंग सेम है। अगर उस अंग्रेजी को ट्रांसलेशन करो तो भी आप सुन नहीं सकते हो, Hindi में वही अर्थ होगा गंवार Hindi में। तो पढ़ने लिखने से क्या होता है, हमारी कीमत बढ़ जाती है। कीमत हमेशा फाइनेंशियल कीमत नहीं होता है, फाइनेंशियल कीमत भी बढ़ता है, सोशल कीमत भी बढ़ता है। सोशल लोग रेस्पेक्ट करने लगते हैं, पढ़ा लिखा आदमी है, ज्ञानी है, है ना। दस लोगों के बीच में आपकी पूछ होती है। तो इस तरह हमारी कीमत बढ़ जाती है, वो सोशली हो, वो फाइनेंशियली हो, या और किसी पोस्ट भी मिलता है, पावर भी मिलता है, सब बेनिफिट होता है। उपनिषद की भाषा में ऐसे लोगों को विद्वान वो नहीं कहते हैं। इस मंत्र में जो कहा कि जो विद्वान अपने में सबको, सब में अपने को देखने लग गया या रियलाइज करने लग गया, फिर उसको ना कोई शोक होगा ना कोई दुख होगा। तो जो स्वयं को जान लिया वो विद्वान है। पर हम, हम तो ये समझते हैं कि जो रिलीजियस फील्ड में भी जो शास्त्रों को जानता है, गीता, उपनिषद, वेद, मतलब जैसे आप लोग समझते हैं मैं बड़ा विद्वान हूं, है ना, तो ये कहता है ये मिसअंडरस्टैंडिंग है, है ना। जिसने खुद वो रियलाइज कर लिया, जो पढ़ा उसको जिसने रियलाइज कर दिया, उसको शास्त्रों में विद्वान कहता है, ज्ञानी कहता है, जिसके अनुभव हो गया। हम जो थ्योरी को पढ़ लिया उसको विद्वान मानते हैं।
इसलिए विद्वान वो नहीं जो हर क्वेश्चन का जवाब दे दे, विद्वान वो है, इस मंत्र में कहता है जो शोक और मोह से ऊपर उठ गया, मतलब डिल्यूजन एंड उसकी जो कॉन्सिक्वेंस होता है ग्रीफ, आसक्ति और दुख, चर्चा करेंगे, दोनों इंटर रिलेटेड है, जो उससे ऊपर उठ गया वो विद्वान होता है। इसीलिए धर्म को जानना बिल्कुल वैसा ही है जैसे पानी में तैरना। अगर आप जैसे तैरना जानते हैं, आपने तैरने के बारे में क्या पढ़ा है इट डजंट मैटर, पर अगर आप तैरना जानते हो तो आप तैराक हो, आप स्विमर हो। इसीलिए धर्म को अगर आप प्रैक्टिस में लाते हो तो आप धार्मिक हो, पर धर्म के बारे में जानते हो तो आप धार्मिक नहीं, धर्म का एक्सपर्ट हो। ये बेसिक चीजें हमें समझने की जरूरत है। अब पॉइंट पर आते हैं। मंत्र कहता है जो व्यक्ति खुद में सबको, हर प्राणी को में वही परमात्मा को देखता है जो खुद में देखता है, वो व्यक्ति विद्वान है। फिर ना उसका कोई शोक है, ना कोई उसका दुख है। तत्र को मोह, वहां फिर क्या मोह रहेगा, कह शोक, फिर क्या शोक रहेगा, मतलब दोनों रहेंगे ही नहीं। मोह डिल्यूजन या इन्फैचुएशन, और उसकी जो कॉन्सिक्वेंस होता है वो शोक होता है। शोक समझते हैं दुख। तीन तरह के दुख हैं। कुछ दुख हमें एक्सटर्नल चीजों के कारण से होता है जिसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, तो बड़ा लिमिटेड कंट्रोल, एक्सीडेंट हो जाता है, बीमार पड़ गए, किसी ने कुछ भला बुरा कह दिया, कुछ गिर गए कहीं, जो भी चोट लग गया, इसको आधिभौतिक दुख कहते हैं। मतलब ऐसी परेशानी, ऐसे सफरिंग जो मटेरियल चीजों के कारण हमारे साथ घटता है, उसमें लिमिटेड कंट्रोल हमारा रहता है। दूसरे तरह के दुख है जो बिल्कुल हमारे कंट्रोल में है ही नहीं, आधि दैविक, जैसे सुनामी आती है, भूकंप आता है ना, टोर्नेडो आता है, इसमें नेचुरल कैलामिटीज होती है, हम उसमें कुछ कर ही नहीं सकते। अभी हार्वी आई, कितने लोगों की बर्बादी हुई, कितने नुकसान हुए, हम बहुत कुछ नहीं कर सकते। एक बार ह्यूमन बीइंग कितना भी साइंटिफिकली हम एडवांस्ड हो जाए, कितने भी प्रिकॉशंस ले, कुछ ना कुछ नुकसान हो ही जाता है। और जो जापान में सुनामी आई है तो जापान तो बड़ा एडवांस देश है, सब कुछ है, पर नेचर के सामने कभी-कभी हम विवश हो जाते हैं, हमारे चलती नहीं है, और जिसमें बहुत सारे लोगों को उसके साथ भोगना पड़ता है, वो आधिदैविक दुख है, उसमें भी हमारा कोई कंट्रोल नहीं है।
पर जिसमें कंट्रोल है, जो तीसरी है, और हमें डे टू डे लाइफ में पूरी जिंदगी जि-, जिन दुखों से हमें गुजरना पड़ता है, उन दुखों में ना नेचुरल कैलामिटी है, ना कोई एक्सटर्नल चीजों का कोई कंट्रीब्यूशन है, ना हमारे साथ रोज रोज एक्सीडेंट होता है, ना रोज रोज कोई पत्थर मारता है, ना रोज रोज हम गिरते हैं, ना रोज रोज हम हॉस्पिटल जाते हैं। पर दुख तो सबके लाइफ में, नींद तो बहुत तो सबकी खराब होती है कभी कभी, कभी ना कभी हम महीने में कुछ दिन, हफ्ते में कुछ दिन, दिन में कुछ समय, साल में कुछ महीने हमारे परेशानियों में, दुखों में बीतता है। वो कौन से कारण? उसके लिए कहा आध्यात्मिक, मतलब ऐसा जिसका कॉज मैं सेल्फ हूं ना, मेरे, मेरा मन, मेरे सोच, मेरे एटीट्यूड, मेरे टेंडेंसी, मेरे विजडम, मेरे समझने की शक्ति जिसमें कारण बनते हैं, जिसके कारण मैं दुखी होता हूं, आध्यात्मिक दुख है। तो मेरे जीवन में ये दुख कॉन्स्टेंटली चलते रहते हैं। बहुत सारे लोग हैं जिनके लाइफ में नेचुरल कैलामिटी तो कभी आती ही नहीं, आती है तो उनको कभी, वो इतने फॉर्चुनेट है कि हम, हमें नेचुरल, हम आज तक सब सर्वाइव कर रखे हैं, तो कहीं ना कहीं नेचुरल कैलामिटी हमें इफेक्ट नहीं किया। और जो एक्सटर्नल दुख होते रहते हैं फिर हम उसको ओवरकम कर जाते हैं। जो डे टू डे लाइफ में जो हमारे साथ, जो जिसके साथ हम फाइट करते हैं, वो दुख, उसका मूल कारण मोह से जुड़ा हुआ होता है। मोह, इन्फैचुएशन, डिल्यूजन, जिसकी चर्चा हम करेंगे समझने के लिए, क्योंकि जब तक आप मोह को नहीं समझेंगे तो शोक को नहीं समझ पाएंगे, फिर इसका सल्यूशन कैसे मिलेगा। तो मोह क्या चीज होता है? अटैचमेंट से। डिल्यूजन क्या चीज है कि ये मेरा है, ये जो मेरा है, जहां जहां मेरापन जुड़ा होता है, मेरा मतलब this is mine, this is mine. Suppose मेरा घर है, मेरे कपड़े हैं, मेरा ब-, शरीर है, मेरे दोस्त हैं, मेरे, मेरे पड़ोसी हैं, मेरा देश है, मेरा रिलीजन है, मेरा धर्म है, मेरी कल्चर है, मेरी लैंग्वेज है, मेरा, मेरा है ना, ये सब मेरे होते हैं। हमारे जीवन में दुखों का सबसे बड़ा कारण कौन है? ये मेरे चीज, मेरे बच्चे हैं, मेरा पति है, मेरी पत्नी है, मेरे परिवार है, मेरा शरीर है, ये मेरा के कारण। इसका अर्थ ये नहीं है कि ये हमें कोई फिजिकली कष्ट दे रहे होते हैं, that is pain. Pen एक अलग चीज है जो आपको फिजिकली सफर करना पड़ता है, जिसके लिए डॉक्टर के पास जाते हैं, है ना। ये जो स्टेट ऑफ माइंड होती है उसका ज्यादा मैक्सिमम कारण होता है जो हमारा मेरा है। तो जिस व्यक्ति के पास जितना मेरा कहने के लिए कम होता है, उसकी लाइफ में उतने कम दुख होते हैं। जब सपोज आपके पास चार गाड़ियां हैं, अब एक गाड़ी खराब हुई, जिस दिन खराब होगी उस दिन दुख है, जिस दिन गाड़ी ठुक जाएगी कहीं चोट लग जाएगा तो दुख है। तो चार गाड़ी है, चार बार ठुकने की चांसेस बढ़ जाते हैं ना, तो चार बार दुख के कारण तैयार रहते हैं, है ना नहीं? तो मेरा जितना बढ़ता जाता है उतना मैं बढ़ता है। ध्यान रखिए, मैं तो जितने मेरा, ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा बढ़ता जाएगा, उतना ज्यादा मैं भी बढ़ता जाएगा। और जब मेरे मैं को ठेस पहुंचता है, या जिनके साथ मेरी अटैचमेंट है, मोह है, उनके साथ कुछ भी छोटी सी भी खरोंच आती है, तो फिर मेंटली मुझे उसकी दर्द होने लगता है। मेरे घर को चोट लगे तो भी दर्द मुझे होता है, मेरे जान पहचान लोगों को चोट लगे या कष्ट हो तो भी मुझे दर्द होता है। और दर्द की इंटेंसिटी कितनी होगी पता है? दर्द की इंटेंसिटी डिपेंड करता है कि आपकी अटैचमेंट की इंटेंसिटी कितनी है। माँ बाप के मरने पर दुख होता है, पति पत्नी या घर वाले किसी के भी मरने पर, तो पर अगर आपको ये पावर मिले, डिवाइन पावर, कि आप सबके मन की स्टेट को अंदर घुस के समझ पाओ, तो आप देखेंगे कि अगर 100 लोग हैं, उनका कोई अपना जन चला गया है, और 100 लोगों की माइंड को अगर आप मेजर कर सके उस समय देखोगे उसमें 50 तरह के डिफरेंसेस मिलेगा। इंटेंसिटी ऑफ जो ग्रीफ है, जो दुख है, वो अलग-अलग होगा। क्यों? ये डिपेंड करता है कि आप उस व्यक्ति से एक्चुअली कितने अटैच्ड हो। आपकी अटैचमेंट की जो इंटेंसिटी है उससे डिसाइडेड होगा कि आपका दुख कितना बड़ा होगा या सुख कितना बड़ा होगा। अगर बहुत कम अटैचमेंट है तो बहुत कम दुख होगा। वो अटैचमेंट दो तरीके से ज्यादा या कम हो सकता है, या आप स्पिरिचुअली इतने मास्टर्ड हैं कि आप अटैच्ड है ही नहीं तो फिर कम दुख होगा, या आपको उस व्यक्ति को निभाना पड़ रहा है, क्या करें, माँ है, बाप है, पति है, पत्नी है, बच्चे हैं, ब्लड रिलेशनशिप है, तो निभाना पड़ता है, पर अंदर से आप उससे बिल्कुल कट चुके हो, आपको उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, जिस भी कारण से हो। मतलब बहुत सारे कारण होते हैं व्यक्ति के अंदर, अब वो, वो प्यार या जो अटैचमेंट है किसी व्यक्ति के कितना भी क्लोज हो वो नष्ट हो जाता है, कोई भी रीजन हो, निभाना पड़ता है, बस रिलेशनशिप निभाने के लिए होते हैं, उसमें फर्क पड़ेगा। तो इंटेंसिटी ऑफ ग्रीफ डिपेंड करता है कि इंटेंसिटी ऑफ अटैचमेंट कितना है।
अब और एक इंटरेस्टिंग साइड मोह और शोक के बीच में देखिएगा। जब हमारे लाइफ में कुछ शोक आता है, किसी के ना होने पर, कोई सामान नष्ट हो गया, कोई सामान खराब हो गया, कोई रिलेशनशिप में कोई खराबी आई, जो भी है, हम तब तक दुखी रहेंगे जब तक हमारा मन एक नया चीज में अटैच प्यार करने ना लग जाए। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि आजकल आप एक, एक बड़ा कॉमन फिनोमेना देखते हैं, क्या मतलब शादी करो फिर तलाक हो जाता है जी, I love you, I love you, ऐसा लगता है जैसे दुनिया आकाश पाताल ठहर गए इनके प्यार के सामने। बिल्कुल ऐसा प्यार, गहरी है ना, वो नदी समुंदर से भी गहरा, हिमालय से भी ऊंचा, आकाश से भी विशाल प्यार। और देखने वाले को तो लगेगा कि क्या हमने जिंदगी में प्यार नहीं किया, देखो क्या प्यार, बाजार में भी प्यार, दुकान में भी प्यार, रेस्टोरेंट में भी प्यार, घर में भी प्यार, मतलब प्यार की समुंदर बह जाता है। दो साल के बाद पता नहीं क्या बात है, अलग हो गए, अलग हो गए, दुखी। ये दुख कब तक रहेगा? दुख जेन्युइन है जी, मेरी शक्ल को देख करके मत सोचिए कि उनके दुख नहीं है। तो प्यार में जब भी सेपरेशन होता है दुख होता है। आप किसी से भी प्यार करो, घर से करो, इंसान से करो, गाड़ी से करो, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो, किसी से भी, प्यार का जो कॉन्सिक्वेंस है वो दुख में ही कन्वर्ट होता है। तो वो दुखी होता है, डेफिनेटली दुखी होता है। बहुत लोग टूट भी जाते हैं, वो डिप्रेशन में भी चले जाते हैं। अगर वो साइकोलॉजिस्ट के पास जाए कि इस दुख की छूटने का तरीका, साइकोलॉजिस्ट क्या सजेस्ट करेगा? अच्छा, साइकोलॉजिस्ट करे ना करे, बहुत सारे लोग इतना स्मार्ट हैं, उनको पता है साइकोलॉजिस्ट के पास जाने की जरूरत नहीं, नहीं, बस आपको दूसरा ढूंढना है जिससे आप प्यार कर सको। जैसे ही दूसरा या दूसरी मिली, प्यार होना शुरू हुआ, अब भूल ही गए आपकी कभी लाइफ में दुख था। तो दुख को दूर करने के लिए आपको दूसरा मोह पैदा करना पड़ता है, दूसरा अटैचमेंट, दूसरा डिल्यूजन पैदा करना पड़ता है, फिर आपका दुख कम हो जाता है। फिर now happy, I love you, I love you honey. फिर फिर पांच साल के बाद फिर चला गया, फिर आप वो जो ट्रांजिशन पीरियड होता है, फिर आप दुखी मिलते हैं। कब तक दुखी मिलेंगे? जब तक तीसरा ना मिल जाए।
फिर समुंदर से गहरी, हिमालय से ऊंचा, आकाश से व्यापक प्यार हो जाएगा एक दूसरे के बीच में। तो ये साइकिल है। तो डेल्यूजन से या मोह से अटैचमेंट होता है, वो अटैचमेंट कहिए, प्यार कहिए, प्यार ही अटैचमेंट का, या जिसको आजकल हम लव कहते हैं, it's just one type of attachment है। तो अटैचमेंट से फिर शोक, दुख, ग्रीफ पैदा होता है, क्योंकि जहां भी अटैचमेंट होगा उसमें कोई प्रॉब्लम आए तो दुख होगा, और जब दुख आता है तो फिर हम नया मोह ढूंढते हैं, नया डिल्यूजन ढूंढते हैं जिसके साथ अपने मन को लगा सकें। गाड़ी पुरानी हुई, खराब हो गई, तब तक तो रहेगा जब तक नया नया गाड़ी आते ही फिर मजा जोश आ जाता है, अब आप भूल गए। फिर नई गाड़ी चलाते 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 जब खराब हो गया, कुछ हो गया, फिर कुछ दिन दुख रहेगा। कब तक दुख रहेगा? जब अगली नई गाड़ी ना आ जाए। ये जो आजकल हम लव और सेपरेशन का भी जो चल रहा है वो भी सेम है। ह्यूमन बीइंग के साथ प्यार करो, गाड़ी के साथ करो, घर के साथ करो, फ्रेंडशिप के साथ करो, जॉब के साथ करो, सेम सेम थिंग है। डिल्यूजन होता है कि यही मेरा सारा दुख दूर करने का साधन है, उससे फिर अटैचमेंट हो जाता है। वही अटैचमेंट में जब गड़बड़ियां होती है तो फिर वो शोक का कारण बन जाता है। फिर जब दुख आता है, वो दुख दूर करने का एक ही रास्ता आपको आपकी काउंसलर, आपके साइकोलॉजिस्ट बताएगा। अगर आप स्मार्ट है तो बिना जाने समझ जाएंगे कि मैं अपने आप को और कहीं अटैच करूं। इसी साइकिल से पैदा हुआ नशों की खोज। नशा समझते हैं जो ड्रग्स लेते हैं, शराब की। आजकल तो शराब तो बेचारा दूध के जैसा पवित्र मानने का लग गया है। अब तो उससे बहुत हाई हायर स्टैंडर्ड के सब आ गए हैं। अब तो शराब पीने वालों को भी कोई समझता नहीं कि ये कोई एडवांस्ड है, है ना। अब तो क्या, अब तो वो चरस, हेरोइन वगैरह भी सेकंड कैटेगरी, ये मिडिल क्लास के आ गए हैं। अब तो हायर क्वालिटी के सब ड्रग्स आ गए हैं, अल्ट्रा मॉडर्न जो होते हैं। इसलिए शराब पीने वाले मत समझो कि इतना ज़्यादा कि भाई आप लोग काफ़ी मॉडर्न हो ना पीने वालों से। आप उन लोगों के लेवल में आप बहुत बूढ़ा हो गए हो, ओल्ड फैशन्ड हो। अब तो ड्रग कहाँ पहुंच गया है। जुआ खेलना यहीं से आया, गैम्बलिंग है ना, शराब, नशा, ये जो नाइट क्लब में जाना, रात रात भर उछल उछल के बाल हिला हिला करके कूद कूद के नाचना, क्यों, क्या करूं, दुख है, दूर करना जाना होता है ना, सुख लाना आता है।
इन सब का खोज उसी कारण से हुआ। किस कारण से? कि दुख में दुखी हूं, गर्लफ्रेंड छोड़ गई, बॉयफ्रेंड छोड़ दिया, जॉब चला गया, तो दुख को कैसे मैं दूर करूं? फिर मैं कुछ नशा लेता हूं, क्लब जाता हूं, फिर धीरे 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 फिर मैं उसे एडिक्टेड हो जाता हूं, फिर दुखी होता हूं। कभी कभी जो नशा लेने वाले लोग होते हैं ना, उनका डोज बढ़ाना पड़ता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे आप मेडिसिन लेते हैं, अगर आप रेगुलरली एक मेडिसिन लेते हैं फिर आप पर असर होना कम हो जाता है, तो आपको डॉक्टर थोड़ी हाई डोज का मेडिसिन देता है। नशे में भी सेम चीज होती है, पर आपकी डोज बढ़ानी पड़ती है क्योंकि बॉडी फैमिलियर हो जाता है, फिर असर नहीं करता। तो कुछ दिन पहले मेरठ में, भारत में, दिल्ली के पास मेरठ, मोस्ट ऑफ लोगों को पता है, तो वहाँ एक व्यक्ति का पता चला, तो उसकी इलाज करते करते कि वो बड़े बड़े जो जहरीले सांपों से डसवाता है, अपने आप को डसवाता है, क्योंकि आप उसको अफीम, वो चरस, आप वो काम नहीं करता। जब तक वो जहरीले सांपों से ना डसवाएं तो उसको वो वो बेच, वो जैसे नशे लोगों के जैसे नशेड़ियों का होता है, तो इतनी हाई लेवल पर उसका नशा चल गया है कि वो पॉइजनियस सांपों से अपने आप को डसवाता है रिलैक्स करने के लिए। वो ढूंढता रहता है कौन पॉइजनियस सांप किसके पास से डसवाता है। इसकी कोई लिमिटेशन नहीं है, आप किसी भी हद तक जाएंगे। जब डिल्यूजन, मोह, यही तो मोह है। आप मोह से अटैच्ड, मोह के कारण आप चीजों से अटैच्ड होते हो, प्यार ढूंढते ढूंढते, खुशी ढूंढते ढूंढते, और वही आपके दुख के कारण बनता रहता है। इस तरह ये साइकिल चलता है। बीमारी, बीमारी के कारण दवाई, दवाई खाने के कारण फिर दूसरे बीमारी साइड इफेक्ट, फिर उन दूसरे बीमारियों को इलाज के लिए फिर दवाइयां, फिर उन दवाइयों का अपना साइड इफेक्ट। तो the cycle of disease and medicine. शोक और मोह एक दूसरे से साइक्लिक मोड पर होते हैं और ये कॉन्स्टेंटली चलते रहते हैं। It's a cycle of delusion and grief. Delusion का या जो अटैचमेंट की और एक साइड है। अटैचमेंट हमेशा एक्सक्लूसिव होता है, या प्यार कहिए। अटैचमेंट का जो खूबसूरत वर्ड है that is called प्यार, जिसको हम आजकल जिसको जिस अर्थ में प्यार कहते हैं, I like it, I love it, that is love. वो हमेशा एक्सक्लूसिव होता है। एक्सक्लूसिव का क्या मतलब है कि वो जब एक को आप प्यार करते हैं, बाकी चीजों को एक्सक्लूड करना पड़ता है।
जब कहते हैं कि मैं इस चीज से प्यार करता हूं तो ऑटोमेटिकली बाकी चीजें एक्सक्लूड होंगे, और जब तक आप सिंगल आउट करेंगे नहीं तो फिर मोह होगा ही नहीं। मोह या डिल्यूजन या अटैचमेंट की पहली खुराक है एक्सक्लूसिविटी। ये है मेरा बच्चा, मेरा पति, मेरी पत्नी, मेरा घर, मेरी गाड़ी, मेरा पैसा, जो भी है। तो आप मेरा देश, मेरा रिलीजन, जो भी आप कहेंगे, मेरी लैंग्वेज, वो जब तक एक्सक्लूसिव होगा नहीं तो आप अटैच हो ही नहीं सकते हो। आपकी अटैचमेंट में इंटेंसिटी उतनी बढ़ेगी जितना आप अपने प्यार को आपकी जो अटैचमेंट को एक्सक्लूसिव बनाओगे। सो it's another aspect या नेचर ऑफ द मोह कि वो हमेशा एक्सक्लूसिव ही होता है, और एक्सक्लूसिव का मतलब बाकी चीजों को हटाना पड़ता है, जो है उसके अलावा और कोई नहीं। मुझे अगर इस चीज को खाने से खुशी मिलती है तो बाकी चीजें अलग होना पड़ेगा, अपने आप अलग हो जाता है। हम अच्छी और बुरी की बात नहीं कर रहे हैं, ना किसी को कोई मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं, उपनिषद भी नहीं कोशिश करता, जस्ट रियलिटी को डिफाइन करने की कोशिश करता है। जब आप कहते हैं ये मेरा घर है और उस घर में छोटा सा भी प्रॉब्लम हो जाए तो हमें दर्द होता है, ये अपने आप एक्सक्लूड कर देता है कि बाकी कोई भी घर में कुछ हो हमें प्रॉब्लम नहीं है और होता नहीं है। पड़ोस का घर आग लग जाए तो भी हमें दर्द नहीं होता, और मेरे घर का एक हिस्सा भी अगर कुछ खराब हो जाए दर्द होता है। That is called exclusiveness. इसी तरह मेरा घर, मेरा ऑफिस है ना, अब इसको ऐसे समझिएगा, सपोज कहीं अर्थक्वेक होता है, सुनामी आई पंद्रह बीस साल, दस पंद्रह साल पहले, जब भी लाखों लोग मारे गए, हम भी आप भी अपने घर में बैठ के टीवी में देखा, दो लाख लोग मरे, पांच लाख लोग मरे, दस लाख लोग मरे, दुख हुआ। इसका सबसे बड़ा कोविड में आप देखिए, पूरे दुनिया में ऑलमोस्ट करोड़ के आसपास लोग मरे। मतलब अमेरिका में ही, अब मुझे एक्यूरेट अभी तो डाटा पता नहीं, पर पांच सात लाख तो उस समय शुरू शुरू में ही मर गए थे, पांच छह लाख। पूरे दुनिया में लाखों की संख्या में, मतलब मेनी लाख लोग मरे, मिलियंस में मरे, और हम सबको दुख हुआ। अब बताइए कि आपको दुख ज्यादा किस में हुआ? पूरे दुनिया में बीस लाख लोग मरे कोविड में, उसके कारण आपको ज्यादा दुख हुआ, या अमेरिका में जो पांच लाख मरे वो ज्यादा दुख का कारण बना?
और अगर आप इंडिया से ज्यादा अटैच्ड हैं अमेरिका के कंपैरिजन, और इंडिया में सपोज 2 लाख मरे तो उसमें ज्यादा दर्द हुआ। मोस्ट ऑफ इंडियन को अमेरिका से ज्यादा इंडिया वाले में ज्यादा दर्द हुआ, क्योंकि वो कनेक्शन है। तो दुनिया में 20 लाख मरे दुख हुआ, पर उससे ज्यादा दुख हुआ अमेरिका में 5 लाख मरे, क्योंकि हम इंडिया से बहुत क्लोज हैं। तो जब इंडिया में पता चला कि 1.5 लाख 2 लाख मरे, वो ज्यादा दुखदाई बना, हमारे डिस्कशन का टॉपिक वो बना। और आपके शहर में ही अगर 20,000 मरे, जिनमें आपके कुछ जान पहचान के हो, वो ज्यादा कष्टदायक हुआ, ज्यादा दुखदायक हुआ। और आपके फैमिली रिलेटिव सर्कल में अगर किसी 2 मर गए, कौन सा दुख आपको ज्यादा होगा? वो 20 लाख के कंपैरिजन हमारे रिलेटिव सर्कल में जो 2 मरे वो ज्यादा दुखदाई होगा। और अगर उनमें से एक हमारे फैमिली का हो तो दुख कहां बढ़ा? एक व्यक्ति पर। और अगर उसी दिन मुझे कोविड हो गया, मैं मरा नहीं है, बस कोविड हो गया, तो सबसे ज्यादा दुख कहां पर होगा? खुद की कोविड हो जाने पर। क्यों? मोह की इंटेंसिटी, एक्सक्लूसिवनेस। मैं सबसे ज्यादा प्यार किससे करता हूं? खुद से। सारी दुनिया में कुछ भी हो जाए, मुझे अगर उसके कंपैरिजन हल्का सा भी हो तो बस मेरा शोक यही रहा। अगर मैं ठीक ठाक हूं, देन मेरे फैमिली मेंबर्स थोड़ा मोह एक्सटेंड हुआ, फैमिली मेंबर से रिलेटिव्स, जान पहचान के फ्रेंड सर्कल, फिर थोड़ा बढ़ा तो मेरी सिटी, मेरा देश, फिर बढ़ा तो आप इंटरनेशनली वर्ल्ड। और अगर कोई दूसरे प्लानेट में होता तो हमें फर्क ही नहीं पड़ता। मैसेज क्या है? किसी के मरने से हमें दुख नहीं होता, दुख होता है मरने वाला व्यक्ति के साथ मेरा अटैचमेंट कितना है। अटैचमेंट दुख का कारण होता है, किसी का मरना दुख का कारण नहीं होता। अटैचमेंट में इंटेंसिटी जितना ज्यादा होगी, आपका दुख का लेवल उतना ज्यादा होगा। अगर नो अटैचमेंट नो दुख। ऐसा कभी देखा है आपने कि टीवी में न्यूज चल रहा है, 2 लाख लोग कहीं मर गए इंडोनेशिया में, अफ्रीका में, और आप चाय पी रहे थे छोड़ के बैठ गए? ऐसा हुआ है? उल्टा कह रहे हैं जरा चाय बनाना, आप पकोड़ा चाय खा करके ही देख रहे होते हैं, देखो 2 लाख लोग मर गए, चाय थोड़ा गर्म ठंडा हो गया, गर्म करके ले आओ। Very enjoying your life.
जब आप डिस्कशन कर रहे होते हैं। पर क्या यही हालत सेम हालत होगी अगर हमारे घर में या पड़ोस में होता? नहीं होता है ना। दैट्स हाउ मोह हमेशा एक्सक्लूसिव होता है। जितना एक्सक्लूसिव होगा उतना स्ट्रांग होगा। और अगर आपने मोह को फैला दिया और आपने अगर अपने अटैचमेंट को थोड़ा बढ़ाया, उसकी जो जो पेरिफेरी है, जो बाउंड्री है, उसको अगर आपने बढ़ाया तो क्या होगा पता है? बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। जैसे पानी अगर एक कम बाउंड्री में रखो ना तो उसकी इंटेंसिटी बड़ी होती है। उस पानी की बाउंड्री को खोल दो तो पानी वीक हो जाएगा, उसकी इंटेंसिटी कम हो जाएगी। मतलब अगर एक लीटर पानी एक एक जग में है और एक लीटर पानी एक बहुत बड़ा टब में है, तो उस पानी की जो एबिलिटी है ना, जो जो पावर है, वो कम हो जाता है। तो डिग्री ऑफ अटैचमेंट, जैसे जैसे आपका मोह बढ़ेगा, अर्थात एक व्यक्ति के जगह आप दस लोगों में अटैच्ड होंगे, आप दस लोगों के जगह सौ लोगों से अटैच्ड होंगे, सौ लोगों के जगह आप करोड़ों लोगों से अटैचमेंट होंगे, तो होगा क्या? अटैचमेंट जैसे जैसे अटैचमेंट बढ़ेगा, फैलेगा, तो वो डिक्रीज होता जाएगा। डिक्रीज होने का अर्थ क्या होता है? दुख कम होता जाएगा। मैं इसीलिए ये आपको साइकोलॉजिकली समझाने की कोशिश करता हूं। सूत्र तभी समझ में आएगा, मंत्र तभी समझ में आएगा जब मैं, मेरा परिवार, मेरे फ्रेंड्स, मेरे रिलेशनशिप, मेरा कास्ट, मेरे रेस, मेरे रिलीजन, मेरा देश, मेरे प्लानेट, आप बढ़ते गए बढ़ते गए। सपोज एक ऐसा समय आया जहां लगता है कि पूरा इस यूनिवर्स में हर प्राणी, इंसान नहीं, हर मनुष्य, हर प्राणी सब मेरे हैं, जैसे मैं हूं सब वही हैं। सपोज ये फीलिंग हमारे अंदर आ गया। अब किसी को भी दुख हो, अब दुख तो सबके साथ हो सकता है, आप दुखी होंगे, पर आप कितना दुखी होंगे? क्योंकि रोज करोड़ों लोग दुख मरते हैं, करोड़ों नहीं तो लाखों मरते हैं, लाखों लोग बीमार पड़ते हैं, लाखों लोगों के साथ बुरा होता है। आप कितना दुखी बनेंगे? किसी डॉक्टर को देखते हैं, पेशेंट को देखते हुए शुरू शुरू में डॉक्टर जाता है तो उसको भी दर्द होता है, पर वो रोज आप सैकड़ों देखने लग गया, अब उसको दर्द थोड़ा ही होता है। किसी फ्यूनरल होम वाले को देखा है कि उनको कोई दर्द होता है? क्यों? सब अपने ही है। जो आपके घर में एक मरा है, मेरे पास तो रोज पांच मरे हुए आते हैं, मैं किसके लिए दुख करूं? दुख नॉर्मलाइज हो जाता है, दुख जनरलाइज हो जाता है। तब जनरलाइज हो जाता है, क्या हो जाता है? आपको दुख अब कम होने लगता है। अब आप मंत्र समझिएगा, मोह जब लिमिटलेस हो जाए, मोह में जब डिल्यूजन में या अटैचमेंट का जब लिमिट टूट जाए, फिर दुख होना बंद हो जाएगा। पर इंटरेस्टिंग बात पता है क्या? अटैचमेंट जब अपनी लिमिट को तोड़ दे, फिर अटैचमेंट अटैचमेंट नहीं रहता है, उसको फिर अटैचमेंट नहीं कहते हैं। फिर वो क्या होता है? इसी को हमारे शास्त्रों में कहते हैं आत्मज्ञान। आत्मज्ञान, खुद को रियलाइज करना। मंत्र ने क्या बोला? जिसने खुद को जान लिया कि मैं कौन हूं, वो खुद में उस चेतना को फील करता है, फिर वो सब में सेम चेतना को, उसी परमात्मा को सब जगह फील करने लगेगा। जब तुम्हें सब में वही चीज दिखने लगे, फिर किसके लिए दुख? अब अटैचमेंट रहा ही नहीं। अटैचमेंट के लिए एक्सक्लूसिवनेस चाहिए, और जब अटैचमेंट रहा ही नहीं तो दुख किसके लिए है? डॉक्टर किस किस के लिए दुखी होगा? फ्यूनरल होम वाला किस किस के लिए दुखी होगा? दुखी होने लगे तो उसकी जिंदगी वो तो पंद्रह दिन में मर जाएगा बेचारा, एक हफ्ते में मर जाएगा। इसी तरह हम जब सब में वही सेम चीज को देखने लग जाते हैं तो फिर वो हमारा मोह लिमिटलेस हो जाता है। Then the मोह, delusion itself loses its existence. वो अपनी एग्जिस्टेंस को ही लूज कर बैठता है, बचता ही नहीं। और जब मोह बचा ही नहीं तो फिर क्या शोक होगा, क्या दुख होगा। पूरा मंत्र को एक बार देख लीजिए। He who sees his presence in all existence, यस्मिन्सर्वाणि भूतान्यात्मैवाभूद्विजानतः, the entire existence in himself is truly a wise man. वही विद्वान होता है। And such a person is beyond any type of attachment and grief. तो इस मंत्र का भाव है। और जो एक लाइन और रह गया लास्ट में, एकत्वम अनुपश्यता, ये बहुत एकत्व। अब वो सब में उस एकापन को, एकापन, उस सिंगलनेस को फील करने लग गया। अब ये राम नहीं, ये श्याम नहीं, ये गोविंद नहीं, ये अमेरिकन नहीं, ये मैक्सिकन नहीं, ये अफ्रीकन नहीं, ये शत्रु नहीं, ये मित्र नहीं, ये सब्जी बेचने वाला नहीं, ये फल बेचने वाला नहीं, ये डॉक्टर नहीं, इंजीनियर नहीं, सबके अंदर वही तो सेम चीज को फील करता है, एकत्व, एक ही चीज को। तो फिर ना शुभ मोह रहेगा, जो मोह ही नहीं रहेगा तो शोक कहां से रहेगा? अब आपको समझ में आया शोक क्यों होता है हमें? दुख अटैचमेंट से होता है। आपने ध्यान से सुना, बहुत बहुत धन्यवाद। ओम शांति, नमस्ते।
चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।